इस वीडियो में हम लोग देखेंगे केसी सिन्धा का एकसरसाइज 13.2 का क्वेस्चन नमबर 4 तो आईए देखते हैं क्वेस्चन कहता है क्वेस्चन कहता है एक कमरा बेलन के आकार का है इस पर अर्ध कोला कार एक वाल्टेट गुम्मद बना है इसमें 41 पुर्णा कुणी सवटा 21 मीटर क्यों हवा है और भवन का आंतरिक ब्यास वाल्टेज के मुकुट की फर्च से उचाई के बढ़ावर है तो उचाई ग्याद करें हमें भवन की उचाई ग्याद करना है तो कुश्चन के अनुसार हम लोग सबसे पहले इसका फिगर बनाएंगे चुकि छेत्रमीती के कुश्चन के लिए फिगर बहुत ही इंपोर्टेंट होता है यदि आप फिगर को समझ जाते है तो फिर कुश्चन बहुत आसान हो जाता है तो आएए देखते हैं कहता है कमड़ा बेलन की आकार का है हमारा जो कमड़ा है वो बेलन की आकार का है तो सबसे पहले हम क्या किये एक बेलन बना लिए अब आगे कुश्चन कहता है इस पर अर्ध गोलाकार एक वाल्टेट गुंबद बना है इस पर अर्ध गोलाकार एक वाल्टेट गुम्बद बना है इसमें 41 पुर्णांग 19 वटा 21 मीटर क्यों हवा है अर्थात यह जो भवन है भवन में भड़े हवा का आयतन आयतन 41 पुर्णांग 19 वटा 21 मीटर क्यों है अब आगे कुश्चन कहता है भवन का आंत्रिक व्यास यह जो हमारा भवन है इसका आंत्रिक व्यास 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 के मुकुट से फर्स से उचाई के बढ़ावर है यह हमारा यह भवन की कुल उचाई हो गया जिसे हम H कह देते हैं यह जो व्यास है यह उचाई के बढ़ावर है उचाई के बढ़ावर है तो व्यास को हम D लिख देते हैं हम व्यास को D से सुच करते है नहीं लिखेंगग d, बड़ावर उचाई h यदि ये बेलन है, तो इस बेलन का तरिज्या s maul r हो जाएगा जब बेलन का तरिज्या s maul r है, इसका मतलब है कि गोला का भी तरिज्या s maul r ही होगा चुकि जो अर्थ गोला है या बेलन पर ही अध्यारोपित है इसका मतलब होता है कि जितना बेलन का त्रिज्या होगा उतना ही अर्ध गोला का भी त्रिज्या होगा तो हम जानते हैं जो ब्यास होता है वह त्रिज्या के दो गुना होता है अर्था 2R बडावर H अर्था H बडावर 2R अर्था 2 गुना त्रिज्या दो गुना त्रिज्या हमारा ये वाल्डेट का जो उचाई है वह त्रिज्या के दो गुना है अर्थात यदि हमें इसका त्रिज्या मिल जाता है तो हमें इस वाल्डेट की उचाई जो है अर्थात ये कमरे की उचाई है आसानी से निकाल सकते हैं तो सबसे पहले हम इसका त्रिज्जा ग्याद करेंगे. तो यह जो हमारा भवन है, यह बेलन और अर्ध गोला से मिलकर बना है, तो यहां बेलन का आयतन, जोर उपर अर्ध गोला का आयतन, बड़ावर, यह 41 पुर्णांग, 19 बटा 21 है, इसको हम लिख सकते है, 880 बटा 21, जब हम इसका पुर्णांग तोड़ेंगे, तो हो जाएगा, 880 बटा 21, अब बेलन का जो आयतन होता है, वो होता है, पाई आर एसकोईर एच, जोर अर्ध गोला का जो आयतन होता है, वो होता है, टू बाई थ्री, पाई आर क्यू, बड़ावर, 880 बटा 21, अब यहाँ पाई आर एसकोईर तो पाई आर एसकोईर लिखेंगे, गुनाई एच, यह जो एच है, यह बेलन का उचाई है, तो यहाँ, capital H बड़ावर 2R है, अर्थाती, capital H बड़ावर 2R, तो यदि यह आर है, तो यह भी आर ही होगा, हम जानते एक गोला का त्रीज्या है, जे आर है, तो यह भी आर होगा, यह भी आर होगा, यह भी आर होगा, यह भी आर होगा, इसका मतलब यह होता है कि बेलन का जो मुचाई है वह R के बढ़ावर है तो हम H के जगह R लिख सकते हैं ते हैं H के जगह R जोड़ 2 बटा 3 पाई R Q बढ़ावर 880 बटा 21 अब यहां यह पाई R से R में गुना करते हैं R Q हो जाएगा जोड़ 2 बटा 3 पाई R Q बढ़ावर 880 बटा 21 यहां हम बटा में एक माल लिए एक और तीन का जो LCM होगा वो तीन हो जाएगा एक से तीन में भागने तीन आएगा तीन से जब गुना तो 3 पाई R Q जोड़ फिर तीन से तीन में भागने कर जाएगा एक मिलेगा एक से जब गुना करें तो 2 पाई R Q बढ़ावर 880 बटा 21 अब तीन पाई R Q और 2 तो 3 और 2 पाँच पाई R Q बटा में 3 बढ़ावर 880 बटा 21 हो गया अब यहां तीन सते 21 यह कट जाएगा और 5 से इसको कट दीजे पाँच इक्यम पाँच आठ बचेगा तीन 38 हो जाएगा साथ बचे 35 और फिर बचेगा यह पाँच तो तीन बच जाएगा तो छो बचे 30 कट जाएगा तो मिलेगा पाई R Q पाई R Q तो पाई का जो फैलू हो 22 बटाए 7 और R Q बढ़ावर 176 बटा साथ हो जाएगा अब यह साथ से साथ कट गया और 22 अर्ठे 176 अर्था R Q बढ़ावर 8 हो गया अब R Q हम इस तीन को Q को इधर भेज देते हैं तो यह हो जाएगा R बढ़ावर करनी में 3 और 8 अब इसे हम लिए 8 को लिख सकते हैं 2 दूना 4 दूना 8 इस करनी का मतलब होता है कि जितना संख्या यह 3 है अर्था 3 में से किसी 1 को निकालेंगे 3 में से 2 हो जाएगा अर्था यह 2 मीटर हमारा तिरिज्या हो गया जब यह 2 मीटर हमारा तिरिज्या हो गया तो हमें चाहिए उचाई यह H बढ़ावर इसलिए एच वरावर टू आर तो गुणा आर का मान दो अर्था दो दुणा चार मीटर जे हमारा इस्तभवन का उचाई हो गया तो फ्रेंड से दि मेरा वीडियो पसांदार मेरे चानल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट कर अपने दोस्तों से जबुद शेयर करें थ करें